दोस्तों इस वीडियो में ultimate guide है for every type of student who want to make money online इस वीडियो में 10 असे तरीके बताऊंगा जिनसे आप घर बैठे 25 से 30,000 रोपे तक पैसे कमा सकते हो अगर मैं आपको बोलू आप अपना खुद का खर्चा निकाल सकते हैं अपनी खुद की कमाई से college fee आपनी जरूदों के बुरा कर सकते हैं तो कैसा लगेगा चाहिए आप school student हो या college student या फिर चुप चाप घर बैठकर time pass कर रहे हो तो ये वीडियो सिर्फ आप सब के लिए है कोई फर्क नहीं परता कि आप क्या कर रहे हो यदि आप घर बैठे online part time या full time से पैसे कमाना चाते हैं तो मैं सच बता रहा हूँ आप अपना monthly fee और खुद का खर्चा निगाल सकते हैं वो अभी सिर्फ हर दिन एक घंटे से लेकर चार घंटे तक काम करके ये वीडियो को कम्प्लीट देखने के बाद सबसे पहले आपको खुद पर विश्वास करना होगा कि आप घर बैठे online पैसे कमा सकते हैं आप उसके काबिल हैं या आप काबिल बन सकते हैं और दूसरी बात आपके अंदर passion जुनून होना चाहिए किसी भी चीज़ को करने के लिए किसी भी चीज़ को सीखने के लिए चाहिए आप जो कुछ भी करना चाहते हैं और अगर आप सच में पैसे कमाना चाहते हैं तो ये सब कुछ आपको मानना ही पड़ेगा किसी भी चीज़ को पाने के लिए आपको जिद्दी बना पड़ेगा और उसके पीछे दीन रात एक करना होगा अगर आप ये नहीं करोगे तो आप हज़ार वीडियो देख लो कोई फरक ने पड़ेगा आप वीडियो देखोगे, स्किप करोगे और चले जाओगे लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो पूरा वीडियो देखते हैं और कुछ सीख कर जाते हैं अपने आपको अपडेट करके जाते हैं इसलिए वीडियो को कम्पलीट एंड तक जरूर देखना क्योंकि आप 10 तरीके जानोगे जिनमें से एक भी तरीका अपना लियाना तो आपको पैसे कवाने से कोई रूप नहीं सकता है इस तरह के वीडियोज पे मिलियंस में भूझाते हैं जरा इन चैनल्स को देखिए और इनके पॉपलर वीडियोज को देखिए हर वीडियोज पे भर भर के भूझाते हैं दर असल ये लोग करते क्या हैं जितने भी यूसपल गैजट्स हैं चाहे वो student के लिए हो या बच्चों के लिए, I mean ये लोग हर टाइब के प्रोड़क्ट्स, गैजट्स के उपर वीडियो बनाते हैं, और उनका affiliate link description में डाल देते हैं, इनके वीडियो इतने engaging, attractive होते हैं, कि लोग ना चाहते हुए भी click कर देते हैं, ये लोग affiliate marketing से लाखो रुपे दक आराम से कमा लेते हैं, और नॉर्मली इस तरह के वीडियो बना कर देखते हैं, कैसे बनता है, मालो मुझे इस digital alarm clock के उपर एक affiliate शॉट वीडियो बनाना है, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इन सभी photos को save कर लूँगा, देन इसके बाद एक छोटा सा 360 degree में screen recording कर लूँगा, जैसे कि आप देख सकते हैं, अब मैं इस product के बारे में सब कुछ पढ़ लूँगा, क्या कि आप feature है, क्या price rate है, और इन सब को use करके एक सांदार 30 second का script लिख दूँगा, अब बारी आती है video editing की, या तो मैं खुद voice over record कर सकता हूँ, या AI की help से voice over generate कर सकता हूँ, voice over generate करने के लिए मैं 11 laps का use करूँगा, और इसको already इस video में complete cover किया हूँ, अब मैं script को यहाँ पर press करूँगा, और voice over generate करने के बाद जल्दे से edit कर लूँगा, बहुत यह असान है, आप कर सकते हैं, अगर आपको video editing सीखना है, तो इसके उपर complete dedicated video बनाया हूँ, आप देख सकते हैं, ओल्राइट, video बनकर त्यार हो गया, यह रहा video का final output, ज़रा ध्यान से दिखिए इसको, रोज सुबह alarm लगा नहीं पा रहे, अब आपकी यह digital घड़ी, हर रोज 5-6 बजे आपको जगा कर सकती है, दोस्तों, इस digital घड़ी को देखिए, यह कोई मामूली घड़ी नहीं है, बलकि यह digital alarm clock है, इसमें date, indoor temperature, smart night light, LCD, सब कुछ है जो आपकी जरूरत को पूरा कर सकता है, यह घड़ी आपको रोज सुबह 5-6 बजे उठा देगी, एक अच्छी आदत बनाने में यह घड़ी आपको काफी ज्यादा मदद करेगी, इस घड़ी को कम मत समझेए, क्योंकि इस घड़ी की खास बात यह है, या बहुत सस्ता है और काफी ठिकाऊ है, और यदि आप स्टूडेंट हैं, तो यह घड़ी बहुत ही फायदेमंद की होगी, छात्रों के लिए यह एक वास्तविक जिन्दगी का उपहार हो सकता है, अगर आपको इस घड़ी को खरीदना है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, अगर एक भी वीडियो वाइरल हो गया तो आपका काम हो गया, आप हर दिन वीडियो बनाइए, तब देखिए मैजिक, अगर आपको यह करना है, तो एक बार दिल और दिमाग से ट्राइज जरूर कीजिए, बनकर पैसे कमाने के लिए बहुत सारी यूजफुल वेबसाइट यूज़ की जाती है, इसके उपर बहुत सारे कंट्रीज के लोग इस्टूडेंट तरह तरह के कोशन पुछते हैं, जैसे के यूएस, यूके एन मेनी मूर, फॉरेंट कंट्रीज के इस्टूडेंट को बहुत सारे ऐसे डाउट्स आते हैं, जिनको सॉल्व करवाने के लिए वो आपको पैमेंट देते हैं, इस प्लेटफॉर्म पे जो अर्निंग है, वो पौर कोशन बेस पे होता है, मतलब कि आप जितने कोशन के आंसर दो, उतने ही कोशन के आपके पैसे मिलेंगे, लेकिन एक बात जान जाओ, इस तरह के मैथट से अर्निंग करने के लिए आपको इन दो चीजों में से एक चीज़ तो जरूर आना चाहिए, या तो आप किसी सब्जेक्ट में बहुत ही अच्छे हो, एक्सलेंट हो, उस सब्जेक्ट में काफी अच्छी नॉलेज हो, मतलब किसी भी एक सब्जेक्ट में इंडरेस्ट होना चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, दूसरा तरीका होता है जुगार, मतलब कि आपके पास research skill होना चाहिए, किसी भी चीज़ को search करना और उसका answer ढूँना, अगर आप किसी question के answer को ढूट कर दे सकते हैं, लेकिन अपने style में ना कि कौँ भी पैश करके, आप अपने सब्दों में उस answer को लिख सकते हैं, लेकिन ज सबसे पहले जो इस student ने question पूचा है, वो review करेगा और आपको feedback देगा, देन उसके बाद चेक के already बहुत सारे subject experts होते हैं, वो review करके आपके answer को चेक करते हैं, एक बात आप हमेसा याद रखना, कभी भी copy best मत करना, नहीं तो बहुत सारे answer गलत हो जाएंगे, जिससे आपकी bad rating मिलेगी और ज्यादा answer गलत होने से आपका account terminate भी किया जा सकता है, इसलिए answer को research करें, जैनमीन authentic way में answer दें, बाकी आप simply website पर जाकर sign up कर सकते हैं, अल्राइट, number 3, user testing for apps and websites, देखो इसको हलके में मत लेना, सबसे पहले समझते हैं user testing का मतलब क्या होता है, और इसमें क्या का तो मैं आपको आसानी से समझाने के लिए एक जबरजस्ट example से समझाता हूँ, थोड़ा ध्यान से देखो, Amazon की website आज से 10 साल पहले कैसी थी और आज कैसी है, मालो मेरी एक company है, skiller code के नाम से, और उसका एक website है, मुझे नहीं पता कि ये website लोगों को कैसा लगेगा, इसमें क्य क्या-क्या कमिया है, मैं जाना चाहूँगा कि इस website में क्या-क्या improvement हो सकता है, क्या इसमें और features, option की जरौत है, लोगों को क्या पसंद है और क्या नहीं, अगर ये सब कुछ मैं जान जाऊँगा, तो मैं website को improve कर दूँगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग website को use करें, right, इसलिए बहुत सारी companies user testing platform पर जाती है, for example, user testing and user pick जैसी website पर, जहां वो अपनी website को register करवाते हैं, और हम आप जैसे लोग as a user website को test करते हैं, और अपनी feedback को provide करते हैं, जैसे लोग बताते हैं कि उन्हें किस feature की जरौत है, किस तरह का layout पसंद आता है, और क्या improvement किया जा सकता है उस feedback को consider करके companies अपनी website को user friendly, attractive बना देती है, जिससे लोगों को ज्यादा पसंद आए और उसे ज्यादा से ज्यादा इस्तमाल किया जाएं, अगर हम most famous user testing platform की बात करें, तो उसका नाम ही है user testing, website को test करने के लिए सबसे पहले आपको एक simple test देना होता है, फिर आपको website test करने क मौका मिलता है, और मैं आपको बता दू, इस platform बर दो तरीकों से पैसे मिलते हैं, पहला है recorded survey, जिसमें आपका screen और voice दोन रिकॉर्ड होता है, जब आप website को test करते हैं और feedback देते हैं, तो सब कुछ record हो जाता है, यह जो test है लगबख 20-30 मिनट का होता है, इसके लिए आपको 30 डॉलर से लेकर 90 डॉलर तक यह लगबख 2000 से लेकर 7500 रुपय तक दिये जाते हैं, और good news यह है कि इस काम को कोई भी कर सकता है, इस काम को करने के लिए कोई खास requirement की जरूत नहीं है, बस आपको जरूत के हिसाब से आपको English में अच्छा होना चाहिए, क्योंकि आपको English में feedback देना होता है, और कोई जरूर नहीं है कि आपको भाहेंकर तरीके सिंगलिसाने चाहिए, नॉमली इतना आना चाहिए कि आप बोल लें, समझ लें और लिख लें, बस, और अगर नहीं आती है तो आप YouTube से सीख सकते हैं, ठीक है, सब कुछ फ्री है, आप सीख सकते हैं, और र इसा रहेगी, वीडियो अडिटिंग एक सेफ और सेक्योर करियर है, जिसको भी एक अच्छा प्रो लेवल का वीडियो अडिटिंग आ गया, तो वो कभी बिरुज़कार होई नहीं सकता, मेरी खुद की एडिटिंग देख लेजी, बहुत ही कम समय में सिखा हूँ, इसको सी यूटूबर कमपनीज भर भर के जॉब्स निकाल रही है, वीडियो अडिटिंग की मार्केट बहुत बड़ा है बॉस, इसको ज्यादा एक्स्प्रेंड नहीं करूँगा, क्योंकि इसके उपर कम्पलीट डीटियल वीडियो बनाया हूँ, जो कि आप इस चैनल पर देख सक सकते हैं, अगर आपको किसी स्क्रिप्ट को पढ़ करना आ गया, तो मैं सच बता रहा हूँ, आप हर दिन कम से कम 1500 रुपय तक अराम से कमा सकते हैं, जिस तरह बेडिव आडिटर की डिमांड है, सेम वैसे वीडियो पर काम मिलेगा, बलकि आप इंस्टाग्राम, फिस्पु रेडियो कमर्शियल, डॉकुमेंटरी, इलर्निंग प्रोजेक्ट और तरह तरह के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म सब जगा उनकी जरूरत है, यहां तक की बुक शमरी, आडियो बुक, यूटूब कांटेन क्रियेशन, बीडियो एड्ट्स, फिल्म डविंग, कार्टून क करके पैसे कमा सकते हैं, इसी प्रकार अगर हम बात करें नमबर सिक्स के, तो वह है बीकमा कॉंटेन राइटर या स्क्रिप्ट राइटर, देखो एक बात बता रहा हूं, यह जितने भी मैथड्स बता रहा हूं, यह सब के सब इतने ज्यादे डिमांड में हैं, अगर आपक सोचल मेडिया, कॉंटेन क्रियेशन, लाइक यूटूब, फेस्बूक, इंस्टाग्राम, लिंक्डीन, इन सब पर वह अपना पहचान बनाना चाहते हैं, अपनी ब्रैंड बैलू बनाना चाहते हैं, बहुत सारे लोग के पास उतना कॉंटेन नहीं होता है, इसलिए स्क्रि इप्टाइटर बन सकते हो, और घर बैठे ऑनलाइन रिमोटली काम करके पैसे कमा सकते हो, या फिर फ्रिलांसिंग कर सकते हो, दोस्तों यदि आपको पांच ऐसे फ्रिलांसिंग वर्क सिखना है, जानना है, जो आप मॉइल फोन को यूज़ करके कर सकते हैं, और यह पांच को यूज करके complete हिंदी में इंग्लिस में या फिर mix of हिंदी या इंग्लिस में ब्लॉग आर्टिकल लिख कर पैसे कमाना चाते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं सब कुछ कबर किया हूं इवन यूजफुल टोल्स लाइक जे पीजी टू पेंजी बना कर दिखाया हू इस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्सिन में दे दूँगा आप वहां से जाकर देख सकते हैं और हां जितने भी स्कल्स बताया हैं उन सबको ignore मत करना क्योंकि ये सबे स्कल्स बहुत लोग की जिन्दगी बदल चुकी है और मैं आपको बता दू बढ़ी दूख की बात है बहुत सारे ऐसे स्ट्वेंट है जिनको पता ही नहीं कि उनको लाइफ में करना क्या है कुछ लोगों को पता है बट क्रिस्टल क्लियर नहीं है और बहुत कम ऐसे स्ट्वेंट है जिनको पता है लाइफ में करना क्या है कब करना है और कैसे करना है उन्हें सिर्फ वही दिख तो आप भी उन लोगों में से हैं जो कुछ सीखना चाहते हैं कुछ बनना चाहते हैं अभी 12 ऐसे और तरीके बचे हुए हैं जिने मैं आपको अगले वीडियो बताऊंगा जितने भी मैथर्स बतायां उन सबका लिंक या वीडियो स्केलर कोट के टेलिग्राम चैनल पर डाल क्यांकि यह इंसले को देख अलगा अघर मिल्टैंस पर यूस्पुल में तब तरी के लिए लार्नीं केक्प एक्सप्रोण।